नमस्कार दोस्तों आज हम बनाएंगे गाजर की खीर बहुत कम समय में बनने वाली रेसिपी ना ज्यादा मेहनत करनी है ना ज्यादा गैस जलेगा सिर्फ 10 मिनिट में बनकर तैयार हो जाएगी आए बनाना शुरू करते हैं सबसे पहले मैंने ली है एक किलो गाजर जिसके दोनों साइड के इसे थोड़े थोड़े कट करके हम इसके छिलके उतार लेंगे गाजर के छिलके मैंने उतार दिये हैं अब हम गाजर को अच्छी तरह पानी से धो लेंगे गाजर को दोने के बार हम इसके छोटे छोटे टुकडे कर लेंगे चाकू की मदद से गाजर जो है हमारी छोटे टुकडो में कटकर तयार हो चुकी है अब हम इसको डाल देंगे एक कुकर में गाजर को हमने कुकर में डाल दिया है अब हम इसमें डालेंगे लगबग एक ग्लास मतलब 200 ml जितना पानी कुकर का धकन कर देंगे बंद और हम बजने देंगे इसकी 3 सीटी गाजर हमारे बिल्कुल उबल चुकी है अब हम इसको मैशर की मदद से बिल्कुल बारिक बारिक पेस्ट जैसा मैश कर लेंगे गाजर जो है मैशर की मदद से जैसे के आप देख रहे हैं मैंने बिल्कुल बारिक मैश कर ली है अब हम इसको साइड में रख देंगे कुछ देर के लिए अब मैंने रख दिया है एक कड़ाई में एक लिटर दूद गरम होने के लिए जिसको हम आने देंगे सिर्फ एक उबाल जैसे ही दूद जो है वो उबलने लगता है तो हम इसमें डालेंगे एक छोटी कटोरी चीनी या फिर आप अपने स्वात के इसाब से कम या ज्यादा कर सकते हैं एक बार फिर से इसको थोड़ा सा और उबलने देंगे दूद में एक और उबल जैसे ही आ जाता है तो अब हमने जो गाजर मैश करके रखी थी दीरे दीरे करके सारी ही इसमें डाल देंगे इस वक्त हम गैस को रखेंगे बेलकूल मीडियम आज पर मैश करे हुए सारी गाजर हमने दूद में डाल दी है अब सिर्फ एक से दो मिनिट के लिए इसको हम मीडियम आज पर खौलने देंगे जैसे ही गाजर दूद में खौलने लगती है तो हम इसमें डालेंगे लगबग 30 ग्राम जितना मिल्क पाउडर अगर आप इसमें मिल्क पाउडर नहीं डालना चाहते तो यहाँ पर आप खोया भी डाल सकते हैं ताजी मलाई भी डाल सकते हैं या फिर फ्रेश क्रीम जो अवेलेबल होता है मार्केट में वो भी डाल सकते हैं क्योंकि यह चीज जो है वो इसमें गाड़ा पन बढ़ाएगी मिल्क पाउडर मिक्स करके हम फिर से एक दो मिनिट के लिए मीडियम आज पर इसको उबाल लेंगे दो-तिन मिनिट तक खौलने देने के बाद मिल्क पाउडर की मदद से हमारी खीर जो है वो काफी गाड़ी हो चुकी है जैसी होनी चाहिए अब हम इसमें डालेंगे कुछ मिक्स ड्राइफूट आपके पास जो भी हो वो आप इसमें डाल सकते हैं अच्छे से कर लेंगे इसको एक बार मिक्स और खौलने देंगे फिर से दो मिनिट के लिए लगबग दो मिनिट तक खौलाने के बाद गैस को हम कर देंगे बंद खीर हमारी बनकर बिल्कुल रैडी हो चुकी है लास्ट में हम डालेंगे छे से साथ कुटी हुई इलाइची का पाउडर एक बार फिर से अच्छे से मिला लेंगे खाने के लिए खीर बिल्कुल तयार है बस इसको परोस देंगे हम एक बरतन में स्वाद और सिहत से भरपूर हमारी गाजर की खीर बिल्कुल बनकर तयार है आपके सामने मैंने इसको परोसा है गार्निश करके फ्रेश क्रीम और मिक्स ड्राइफ रूट्स के साथ साथी में मैंना रखा है इसमें केरेल मलाई शुगर का टेस्ट दोस्तों नॉर्मली हम बहुत मैंनत करते हैं इसके लिए कद्दू कस करना उसके बाद गंटो गैस जलाना तब जाके कहीं बनती है हमारी गाजर की खीर लेकिन मेरा ये जो आइडिया है इससे सिर्फ 10 मिनिट में ही स्वाद और सेहत भरी हमारी गाजर की खीर बनकर बिल्कुल तयार है सर्दियों में तरह तरह की चीज़े यूज करते हैं सरीर को गर्म रखने के लिए एक ये तरीका भी आजमा कर देखिए ताजा ताजा रोज करेंगे तब भी बच्चे खुशी खुशी खाएंगे और बड़े भी मांग कर लेंगे उमिदे दोस्तों आपको मेरी ये जो रेसिपी है वो पसंदाई होगी तो प्लीज लाइक, शेर, कमेंट और सब्सक्राइब शुक्रिया